श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। देखिए 10 अक्टूबर से कार्तिक मास का पवित्र महीना शुरू हो रहा है जो कि 8 नवंबर तक रहेगा। से तुलसी जी का पूजन का महत्व हमारे शास्त्रों में बताया गया है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास करूंगा कि आपको तुलसी जी का पूजन किस प्रकार से करना है, किस प्रकार से आपको दीपदान करना है, क्या-क्या सावधानियां आपको रखनी है। तो पूरा वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करें और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। देखिए, हमारे हिंदू धर्म में कार्तिक माह को सर्वश्रेष्ठ महीना बताया गया है, क्योंकि कार्तिक के पवित्र महीने में ही बड़े-बड़े त्यौहार जैसे दीपावली, रूप चौदस, भाई दूज और साथ ही साथ भगवान विष्णु इसी महीने में योग निंद्रा से उठते हैं और तुलसी विवाह भी इसी महीने में होता है। इसीलिए कार्तिक का जो पवित्र महीना है भगवान विष्णु को अत्यधिक प्रिय है और भगवान विष्णु को सबसे ज़्यादा जो प्रिय है वो तुलसी जी है। देखिए, स्कंद पुराण कहता है, न कार्तिक समो मासे, न कृतेन समम युगम, न वेदम सदृश्यम शास्त्रम, न तीर्थम गंगया समम। अर्थात कार्तिक के समान कोई महीना नहीं है, न सतयुग के समान कोई युग, वेदों के समान कोई शास्त्र नहीं है और गंगा के समान कोई तीर्थ नहीं है। यानी कि कार्तिक महीने की बहुत ज़्यादा महत्वता है, इसीलिए आपको तुलसी जी का पूजन जरूर करना है। देखिए, कार्तिक के महीने में आपको तुलसी जी का श्रृंगार जरूर करना है। कुछ नहीं कर सकते हैं तो कम से कम लाल चुनरी तुलसी माता को आपको अर्पण करना चाहिए, इससे आपको अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। देखिए, तुलसी जी का पूजन करने से आपके जीवन में जो भी दरिद्रता है वो सब दूर होने वाली है, इसीलिए आपको ये उपाय ज़रूर करना है। आप क्या करेंगे, तुलसी जी का आज बहुत अच्छी तरीके से श्रृंगार करेंगे। किसी भी दिन आप कर सकते हैं या रोज भी आप श्रृंगार कर सकते हैं, फूल अर्पित कर सकते हैं, पीले पुष्प अर्पित कर सकते हैं, वहां पर रंगोली बना सकते हैं तुलसी जी के आसपास। आप जब दीपदान करेंगे तो ध्यान रखिए, दीपक में आपको गोल बाती ही लगानी है, ठीक है। दीपक के अंदर आपको घी ही भरना है और दीपक के अंदर एक चुटकी हल्दी आपको डालना है। देखिए, ये जो दीपक है आपको सूर्योदय से डेढ़ घंटे पहले, या तो आप सुबह सुबह कर लें, अगर आप सुबह जल्दी नहीं उठ पाते हैं तो आपको ये दीपक प्रज्वलित दिन में नहीं करना है, या तो आप सूर्यास्त के बाद करेंगे। फिर सूर्यास्त के बाद आप कभी भी कर सकते हैं। ध्यान रखें, दिन में सूर्य उदय होता है जब आप ये दीपक आप प्रज्वलित नहीं कर सकते। सूर्योदय से डेढ़ घंटे पहले कर सकते हैं या तो सूर्यास्त के बाद आप ये दीपक प्रज्वलित कर सकते हैं। तो विशेष इस बात का ध्यान रखना। साथ ही साथ कार्तिक के पवित्र महीने में हो सके तो रोज, नहीं हो सके तो कम से कम गुरुवार के दिन एक जल के पात्र के अंदर, स्टील के पात्र के अंदर जल भरें, उसके अंदर दो चम्मच कच्चा दूध मिलाएं, एक चुटकी हल्दी मिलाएं और तुलसी जी में अर्पित करें। और आपको अर्पित करते समय महाप्रसाद जननी सर्व सौभाग्यवर्धिनी आदि व्याधि हरा नित्यम तुलसी त्वम नमोस्तुते, इस मंत्र का, इस श्लोक का जाप करते हुए आपको अर्पित करना है। ध्यान रखिए, कार्तिक के पवित्र महीने में हो सके तो रोज आपको तुलसी जी की ग्यारह परिक्रमा करनी है। यदि आपके यहाँ परिक्रमा करने की जगह नहीं है तो आप जहाँ पर खड़े हैं वहीं पर आप गोल घूम जाएं ग्यारह बार और ओम नमो भगवते वासुदेवाय का आपको जाप करना है। देखिए, तुलसी जी में आप जल किस दिन नहीं चढ़ाएंगे। देखिए, एक एकादशी हो गई, एक सूर्य ग्रहण चंद्र ग्रहण जब भी लगता है उस ग्रहण काल में आप अर्पित नहीं कर सकते, रविवार के दिन अर्पित नहीं कर सकते, तो ध्यान रखिए रविवार के दिन आप जल अर्पित नहीं कर सकते। आ गई आपको बात समझ में। tulsiji को आप रोज स्पर्श कर सकते हैं, लेकिन एकादशी, रविवार और ग्रहण के दिन आप स्पर्श नहीं कर सकते हैं। स्पर्श करके आपकी जो भी मनोकामना है वो आप tulsiji को बोल सकते हैं। इससे आपकी जो भी मनोकामना होगी वो जल्द से जल्द परिपूर्ण हो जाएगी। देखिए कार्तिक के महीने में विशेष एक दीपदान का महत्व होता है, तुलसी पूजन का महत्व होता है। भूमि पर अगर आप शयन कर सकें तो आपको करना चाहिए। शरीर पर आपको तेल का उपयोग नहीं करना है, हो सके तो ब्रह्मचर्य का पालन करना है। ये सब नहीं कर सकते हैं तो कम से कम कुछ ना कुछ चीज़ों का संयम रखें, यानी कि आप मन में धारणा लें कि कार्तिक के महीने में ये चीज़ मुझे नहीं खानी है, ये इस प्रकार के कपड़े मुझे नहीं पहनना है, हमें रोज़ मंदिर जाना है। इस प्रकार का कोई भी एक कठोर नियम आपको लेना चाहिए। तो इस प्रकार से पूज्य गुरुदेव के ही अनुसार मैंने आपको सारी बात बताई है। अगर कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।